नमस्कार सभी को, आप सभी का स्वागत है Ours Education यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि मैंने टेलीग्राम पे मैसेज डाला था और सभी से पूछा था कि किस सब्जेक्ट की जो है आपको क्लास अलग से चाहिए, तो उसमें सभी बच्चों के जो है मैक्सिमम बच्चों के क्वेश्चन आए थे कि साइंस और कंप्यूटर के जो है वो क्वेश्चन करवाए जाए। तो आज की क्लास में हम साइंस और कंप्यूटर के क्वेश्चन करेंगे और इसके बाद जो है आपकी आज शाम तक जो रीजनिंग और मैथ की भी क्लास आ जाएगी, जिसमें जितने भी रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चन आए थे वो सारे हम उसमें डिस्कस कर लेंगे। तो देखिए स्टार्ट करते हैं और आपके सामने जो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर रहेगा, जीवाणु के बीजांड सहित सभी बची हुई सूक्ष्म जीवन रूपों को नष्ट करने वाली प्रक्रिया जो है ये क्या कहलाती है? तो यहाँ से आपका ऑप्शन सी जो है जीवाणुहीनता राइट आंसर हो जाएगा। ये जो आपके सामने है ये 18 तारीख का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है, 18 तारीख का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है और इसके साथ सेकंड का करेंगे, फिर 17 के दोनों करेंगे, फिर 16 के तीनों शिफ्ट यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। तो दूसरा देखिए यहाँ पे जो कंप्यूटर का क्वेश्चन है, जब आप एक चुंबकीय डिस्क को फॉर्मेट करते हैं तो डिस्क ड्राइव से केंद्रित वलय का एक सेट बनाता है। यानी जब हम डिस्क को क्या करते हैं, चुंबकीय डिस्क को फॉर्मेट करते हैं तो ड्राइव पर क्या होता है, एक वलय का सेट, एक सर्कल सा बन जाता है, जिसे डिस्क के प्रत्येक भाग पर क्या कहा जाता है, तो इसे क्या कहा जाता है, इसे ट्रेक कहा जाता है, tracks, T R A C S. तो क्या ट्रेक्स जो है ये कहा जाता है। तो आपका यहाँ से ऑप्शन सेकंड जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, कंप्यूटर का क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट आपके सामने पंद्रहवां क्वेश्चन जो रहेगा कि डैश वे है जो जीवाणु को मारने में सक्षम है, तो वो कौन रहेंगे, तो वो रहेंगे जीवाणु रोधक अभिकर्मक, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा, जीवाणु रोधी अभिकर्मक। और इसमें से जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे यहाँ पे कवर किए जाएंगे। और उसके बाद एक से अधिक फील्ड पर बनाए गए इंडेक्स को क्या कहा जाता है, तो एक से अधिक फील्ड पर बनाए गए इंडेक्स को मल्टी फील्ड इंडेक्स जो है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आपका फिर से जो है कंप्यूटर का क्वेश्चन है चालीसवां क्वेश्चन, डैश आपको उन चुनिंदा रिकॉर्ड्स को ब्राउज करने देता है जो निर्धारित मापदंडों को पूरा करता है, तो वो क्या रहेगा आपका filters, option second right answer. Next देखिए यहाँ पे, और जितने ये आपको आंसर बता रहा हूँ सारे HSSC के द्वारा जो भी आंसर किया है उसमें दिए गए हैं। एक समांतर प्लेट कैपेसिटर को 5 वोल्ट की बैटरी से जोड़कर उसे चार्ज किया जाता है, उसके बाद बैटरी को हटाकर एक ग्लास स्लेब प्लेट्स के बीच रखा जाता है, तो उसकी कितनी मात्रा जो है वो कम हो जाएगी। तो यहाँ पे आपका जो 42 क्वेश्चन दिया हुआ है इसका ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर रहेगा, प्लेट की एकत्रित ऊर्जा और विभवांतर, तो आपका 42 का ऑप्शन सी राइट आंसर। उसके बाद जो आपके पास जो है आपका जो साइंस का क्वेश्चन रहेगा 48 का, हृदय की भित्ति की मध्य परत यानी midst layer of wall of the heart आपकी जो है वो कौन सी रहेगी, तो वो मायोकार्डियम रहेगी। जो हार्ट की आपकी कितनी लेयर होती है, तीन होती है, एक आपकी होती है एपिकार्डियम, कौन सी एपिकार्डियम, एक आपकी मायोकार्डियम और एक आपकी तीसरी एंडोकार्डियम। तो आपको तीनों ध्यान रखनी है, नेक्स्ट एग्जाम में क्या पता ये पूछी जाए। तो एपिकार्डियम आपकी कौन सी होती है, तो आउटर लेयर होती है, कौन सी आउटर लेयर आपकी आपकी एपिकार्डियम, जो आपकी मायोकार्डियम जो है वो कौन सी मिडल रहेगी और एंडोकार्डियम जो है वो आपकी इनर लेयर रहेगी। तो ये तीनों आप नोट कर सकते हैं। 53 यहाँ पे देखिए 53 में दिया गया है डैश जीवाणु कोशिका के आकार के लिए उत्तरदायी है, तो कौन है, कोशिका भित्ति, ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा।
उसके बाद जो 59 यहाँ पे दिया है, डैश जठरांत्र श्वसन और उत्सर्जन मार्गों में एक प्रकाश स्रोत और यंत्र चैनल वाली एक रेशा प्रकाश दूरबीन डालकर निष्पादित किया जाता है। यानी कि क्या है, अगर हमारे गले में या कहीं पर जो आपके जठर वाले में या श्वसन में या उत्तर उत्सर्जन मार्गों में कहीं पर कोई अगर प्रॉब्लम हो और वहाँ पर अगर कुछ देखना हो तो उसके लिए क्या की जाती है, एक दूरबीन डाल के जिसमें टॉर्च लगी होती है उस पर देखा जाता है, उसको क्या बोला जाता है, एंडोस्कोपी बोला जाता है। बस आपके लिए इसलिए क्वेश्चन था क्योंकि एग्जाम में अगर एंडोस्कोपी डायरेक्ट आ जाए तो वहाँ पर आप इसका राइट आंसर कर सको। उसके बाद जो 69 क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक रोड शेप की सेल कौन सी रहेगी, तो आपकी बेसिली रहेगी, आपकी ऑप्शन सेकंड यहाँ से राइट आंसर है 69 का। 70 क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कंप्यूटर का डैश आपको एक या अधिक शब्द टाइप करके जानकारी को खोजने में मदद करता है, तो वो आपका कौन सा रहेगा, सर्च इंजन रहेगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर है। बुक मार्क क्या काम आता है, अगर कोई भी पेज है हमें बार बार उसको यूज़ करना है तो हम क्या करते हैं, उसको सेव करके रख लेते हैं, तो उसके लिए क्या है, हमें कहीं भी सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे हम मानते हैं कि जो आपका फेसबुक का आपका पेज है, तो अगर आपको क्या करना है उसको सेव करना है तो आप क्या करोगे, उसको बुक मार्क करके रख लोगे, तो आपको दोबारा से अगर उस पेज पे जाना है तो आपको सर्च करके नहीं जाना पड़ेगा, आप डायरेक्ट उस बुक मार्क पे जाकर उस पर जा सकते हैं। तो ये आपका हो गया बुक मार्क। उसके बाद जो 74 क्वेश्चन दिया हुआ है, डैश एक एकल सामान्यतः शांत श्वसन में फेफड़ों के अंदर और बाहर ली गई वायु की मात्रा, यानी हम जो है एक जो आपका इंस्पायरेशन होता है एक एक्सपायरेशन होता है। श्वसन की दो प्रक्रिया होती है, इनहेल करना और एक्सहेल करना, सांस अंदर लेना बाहर छोड़ना, और उसमें जो है टोटल जो एयर होती है उसकी वॉल्यूम जो है वो होती है, उसको क्या बोला जाता है, तो टाइडल वॉल्यूम जो है उसको बोला जाता है, टाइडल आयतन बोला जाता है। ऑप्शन सी यहाँ से राइट आंसर। और ये क्वेश्चन दो बार जो है रिपीट हो चुका है एग्जाम्स में। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, हृदय में एक संरचना है जो हृदय की धड़कन के लिए स्पंदन के लिए उत्पन्न स्पंदन उत्पन्न करती है, यानी क्या है, हार्ट बीट जो है वो उत्पन्न करती है। जो हमारी हार्ट बीट क्या होती है, लब और डब का साउंड होता है वो प्रोड्यूस किया जाता है, वो किसके द्वारा, तो पेस मेकर होता है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा, पेस मेकर जो है। और अगर यहाँ पे पेस मेकर जो है काम करना बंद करे तो कर दे तो वहाँ पे आर्टिफिशियल पेस मेकर जो है वो लगाया जाता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए राइट आंसर है। और जो हार्ट जो है उसकी स्टडी को क्या बोला जाता है, कार्डियोलॉजी बोला जाता है। जो हार्ट का जो आपका स्पेशलिस्ट होता है उसको कार्डियोलॉजिस्ट बोला जाता है। इसके अलावा जो है हार्ट में आपके कितने चैम्बर होते हैं, चार चैम्बर होते हैं, ये इन एग्जाम में पूछा जा चुका है। और इसके अलावा जो है जो हार्ट बीट जो है उसको मेजर करने के लिए कौन सा आपका जो इंस्ट्रूमेंट होता है, इक्विपमेंट होता है, उसको क्या बोला जाता है, उसको स्टेथोस्कोप बोला जाता है। डॉक्टर अपने गले में टांग के रखता है क्या, स्टेथोस्कोप। 78 यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया हुआ है कि डैश को निरपेक्ष त्रुटि या सापेक्ष त्रुटि के रूप में व्यक्त जो व्यक्त किया जाता है, तो इसका आपका क्या रहेगा, एक्यूरेसी आपका परिशुद्धता जो है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर रहेगा 78 का। तो यहाँ पे आपकी जो है 18 तारीख की फर्स्ट शिफ्ट कंप्लीट होती है। जितने भी आपके कंप्यूटर और साइंस के क्वेश्चन पूछे गए थे वो हम इसमें कवर कर चुके हैं। अब 18 के सेकंड शिफ्ट देखते हैं।
अठारह की सेकंड शिफ्ट वीएलडी का जो आपका एग्जाम हुआ था उसमें जो दिए गए थे, देखिए पी टाइप सेमीकंडक्टर के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही है, तो इसके लिए कौन सा रहेगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे, जो holes are majority carrier and trivalent atoms are two dopants, तो आपको ऑप्शन यहाँ पे डी जो है इसका राइट आंसर है। उसके बाद कंप्यूटर का क्वेश्चन पूछा गया है कि dash is a question asked of a database that yield information. Database के बारे में पूछा जाने वाला प्रश्न जो जानकारी देता है वो क्या रहेगा, क्वेरी रहेगा। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा फोर्टीन क्वेश्चन का। उसके बाद जो आपका पच्चीसवां क्वेश्चन देखिए, आरबीसी का जो है जीवन काल कितना है, तो आरबीसी का जीवन काल कितना होता है, एक सौ बीस दिन होता है। और इसके अलावा अगर डब्ल्यूबीसी के बारे में पूछ ले तो डब्ल्यूबीसी का कितना है, तो चार से लेके बीस दिन तक का जो है डब्ल्यूबीसी का जो लाइफ साइकिल रहेगा। और इसके अलावा जो आपकी लाल रक्त कणिकाएँ जो है इनको क्या बोला जाता है, एरिथ्रोसाइट बोला जाता है, एरिथ्रोसाइट बोला जाता है। और डब्ल्यूबीसी को क्या, ल्यूकोसाइट बोला जाता है। और डब्ल्यूबीसी का एग्जाम में आ चुका है, क्या पता आने वाले एग्जाम्स में आरबीसी के बारे में पूछ ले, आरबीसी का जो है नाम क्या होता है, तो जो एरिथ्रोसाइट होता है और डब्ल्यूबीसी का ल्यूकोसाइट रहेगा। इसके अलावा जो है ब्लड आपका क्या है, ब्लड आपका एक लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है, क्या, लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू। और ये किससे मिलकर बना होता है, आपका प्लाज्मा और सेल से मिलकर बना होता है, प्लाज्मा प्लस सेल, जिसमें प्लाज्मा कितना होता है आपका 55%, सेल आपकी जो है 45% रहती है। और इन्हीं सेल का जो है आपका पार्ट रहेगा कौन सा, आरबीसी, एक आपकी आरबीसी, एक आपकी डब्ल्यूबीसी, एक आपकी प्लेटलेट्स। तो ये तीनों जो है आपके सेल्स के पार्ट रहेंगे, जो आपके ब्लड सेल जो है, ब्लड सेल जो है उसके पार्ट रहेंगे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। ये कितने 45% जो है वो रहते हैं और 55% क्या प्लाज्मा रहता है। तो ये सारी चीज़ें आप याद रख सकते हैं। थर्टी क्वेश्चन देखिए, थर्टी में जो दिया गया है रिप्रे रिफ्रेश दर को डैश या साइकिल पर सेकंड में मापा जाता है, तो किसमें, हर्ट्स में मापा जाता है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर रहेगा। थर्टी फाइव यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया, कंप्यूटर के सभी संसाधन डैश यूनिट से प्रबंधित होते हैं, यानी all the computer resources are managed from the dash unit. तो आपका थर्टी फाइव का कौन सा कंट्रोल यूनिट जो है आपका ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। उसके बाद दोबारा से कंप्यूटर का क्वेश्चन पूछा गया था, सीपीयू में निर्मित कैच मेमोरी के के अलावा कैच को मदरबोर्ड में भी जोड़ा जाता है और इस मदरबोर्ड वाले कैच को अब डैश कहा जाता है, तो इसको लेवल थ्री या एल थ्री कैच जो है ऑप्शन सी राइट आंसर है, ये कहा जाता है थर्टी एट का सी ऑप्शन। पक्षियों में जो है रानीखेत बीमारी होती है किसके द्वारा फैलाई जाती है, तो पैरामिक्सो विषाणु के द्वारा फैलाई जाती है, ऑप्शन सेकंड राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट फोर्टी सेवन यहाँ पे period of conception to parturition is called, यानी गर्भ धारण से प्रसव तक का समय क्या कहलाता है, तो गर्भ काल जो है वो कहा जाता है या गेस्टेशन जो है पीरियड वो कहा जाता है, ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर रहेगा। उसके बाद जो यहाँ पे दिया हुआ फिफ्टी फाइव, कंकाल की सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है, तो कंकाल की यानी जो आपकी स्केलेटन सिस्टम कंकाल तंत्र जो है उसकी सबसे लंबी हड्डी फीमर होती है। कौन सी femur? Option C right answer है। और इसको और क्या बोला जाता है? जांघ की हड्डी भी बोला जाता है। Option C femur right answer. इसके अलावा अगर पूछ ले ये सबसे लंबी हड्डी अगर लार्जेस्ट ऑर्गन पूछ ले, लार्जेस्ट ऑर्गन पूछ ले तब आपका क्या रहेगा? स्किन रहेगा। लार्जेस्ट ऑर्गन आपका स्किन रहेगा। लार्जेस्ट ग्लैंड अगर पूछ ले तब आपका क्या रहेगा? लीवर रहेगा। और जो अगर लार्जेस्ट मिक्स्ड, जो अगर आपकी मिक्स्ड लार्जेस्ट ग्लैंड, मिश्रित सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि लार्जेस्ट मिक्स्ड ग्लैंड पूछ ले तो आपका जो अग्नाशय है वो रहेगा, यानी पेनक्रिया जो है उसका राइट आंसर रहेगा। तीनों में कंफ्यूज नहीं होना। सबसे बड़ी आपकी ग्लैंड कौन सी? लीवर। और मिक्स्ड ग्लैंड कौन सी हो जाएगी? जो आपकी पेनक्रियाज अग्नाशय हो जाएगी। और लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा? स्किन हो जाएगा। सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? फीमर की हड्डी। ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे दिया हुआ है इसोफेगस यानी भोजन नलिका का लंबा हो जाना क्या कहलाता है? तो ये क्रोप कहलाता है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। सिक्सटी फोर यहाँ पे है, निम्न में से पक्षियों का स्वर यंत्र जो है उसको क्या बोला जाता है? वॉइस बॉक्स ऑफ बर्ड, उसको सिरिंक्स बोला जाता है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। बकरी का वैज्ञानिक नाम भी पूछा जा सकता है, तो कैप्रा हर्कस जो है बकरी का वैज्ञानिक नाम रहेगा। अंडोत्सर्जन जो है उसकी की प्रक्रिया क्या है, यानी ओवुलेशन जो है वो क्या होता है? तो ये होता है प्रोसेसन, जो process of releasing ova from the Gary from the Graafian follicle. तो आपका यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा सिक्सटी नाइन का। नेक्स्ट सेवेंटी है, सुअर की गर्भावधि कितनी होती है? तो एक सौ चौदह दिन हो सक होती है, याद रख सकते हैं। उसके बाद जो यहाँ पे एटी टू क्वेश्चन दिया है, प्रोटीन का अमीनो एसिड में परिवर्तन के लिए उत्प्रेरक तत्व कौन सा है? तो आपका कौन सा रहेगा? तो वो आपका पेप्सिन रहेगा। ऑप्शन बी राइट आंसर है। और जो प्रोट जो पेप्सिन है वो किसके पाचन में काम आता है? तो प्रोटीन के पाचन में आता है, ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पे आपका जो अठारह की सेकेंड शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। अब चलते हैं सत्रह की पहली शिफ्ट पे। देखिए नेक्स्ट आपके सामने यहाँ पे है निचले अंग का घूर्णन जो है वो क्या कहलाता है? Rotation of lower limb occurs at the कौन से जोड़ पे? तो ये कूल्हे के जोड़ पे, हिप जॉइंट जो है इसका ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो आपका बारहवां क्वेश्चन है, डैश कंप्यूटर के मस्तिष्क की तरह यह उपयोग करता है सॉफ्टवेयर से आने वाले निर्देशों को व्यवस्थित और संचालित करता है, तो वो कौन करता है? वो प्रोसेसर करता है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। जो आपकी रैम जो है उसकी फुल फॉर्म आपकी क्या होती है? रैंडम एसेक्स मेमोरी होती है। और रोम की क्या होती है? रीड ओनली मेमोरी जो है इसकी फुल फॉर्म रहेगी। और आपका जो कुंजी पटल कीबोर्ड जो है इसकी जो आपका ये कौन सा रहेगा? ये एक इनपुट डिवाइस रहेगा। उसके बाद ट्वेंटी सेवन देखिए यहाँ पे सूर्य के प्रकाश के संपर्क में आने पर कौन जो है फोसजिन में परिवर्तित हो जाता है? फोसजिन में कन्वर्ट जो है हो जाता है सनलाइट के कांटेक्ट में आने पे। तो आपका जो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन का जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी क्लोरोफॉर्म जो है ऑप्शन राइट आंसर रहेगा।
उसके बाद थर्टी वन क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, थर्टी क्वेश्चन देखिए। थर्टी, जब आप किसी दस्तावेज में पेज नंबरिंग स्कीम, हेडर और फुटर, मार्जिन साइज और पेज अभिविन्यास बदलना चाहते हैं तो आपको एक नया अनुभाग शुरू करने के लिए एक डैश बनाना होता है। तो आपको क्या बनाना होता है, आपको एक सेक्शन ब्रेक बनाना होता है। ऑप्शन सी यहाँ से राइट आंसर। और आपसे एज इट इज़ क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो आपको ध्यान रखनी है। और इसके अलावा बुक मार्क जो है ऑप्शन डी, इसके बारे में बात हम कर चुके हैं। कंप्यूटर को प्लग से निकालने के बाद भी डैश चिप डाटा को बनाए रखते हैं, तो ये कौन रखते हैं, तो नॉन वोलाटाइल मेमोरी जो है वो रखते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा थर्टी फाइव का। उसके बाद देखिए आपको दिया है थर्मो, जो thermionic emission is the emission of electrons from a body by the application of, तो कौन सा हीट एनर्जी रहेगा, उष्मानीय उत्सर्जन डैश जो आपकी ऊष्मा ऊर्जा की अनुप्रयोजकता के द्वारा शरीर से इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन है। ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए सिक्सटी फाइव यहाँ पे दिया हुआ है कि reason of choosing tungsten as the filament material. तो आपका जो टंगस्टन है वो तंतु के रूप में क्यों यूज किया जाता है, तो फिर जो आपका टंगस्टन है इसका क्या होता है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ हाई होती है, लाइफ लॉन्ग होती है और can be drawn out into a fine filament. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया है रीजन कि टंगस्टन को हम फिलामेंट मटेरियल के तौर पे क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो होती है इसकी लॉन्ग लाइफ होती है और can be drawn out into a fine filament. तो आपका जो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पे सेवेंटी टू जो दिया गया है disadvantage of CT procedure, CT प्रक्रियाओं की जो है हानियाँ क्या है, तो इसमें आपका इंक्रीज्ड कॉस्ट है, इंक्रीज्ड रेडिएशन डोज है और long timing of procedure. Option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए आपके सामने सेवेंटी नाइन क्वेश्चन, एक नाम के तहत इकट्ठे किए हुए फॉर्मेटिंग आदेशों का संग्रह क्या कहलाता है। A dash is collecting of formatting commands assembled under one name, तो इसका आपका क्या रहेगा, स्टाइल जो है ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर रहेगा। उसके बाद सत्रह की सेकंड शिफ्ट में जो क्वेश्चन दिए हुए हैं, भोजन द्वारा दिया जाने वाला शारीरिक कार्य, यानी भोजन के द्वारा हमें क्या मिलता है, ऊर्जा मिलती है, शारीरिक निर्माण होता है और रक्षा और विनिमय जो है ये होता है। तो आपका ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा छठे क्वेश्चन का। तेरहवां क्वेश्चन यहाँ पे कंप्यूटर का है और टेक्स्ट इफेक्ट जिसे टेक्स्ट एट्रीब्यूट्स के रूप में भी जाना जाता है उसमें शामिल है। तो उसमें क्या आपका जो स्ट्राइक स्ट्राइक थ्रू और सुपरस्क्रिप्ट जो है ये रहेगा, स्ट्राइक थ्रू और सुपर सुपर स्ट्रिक जो स्क्रिप्ट जो है ये रहेगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद तेरहवां क्वेश्चन के बाद टेक्स्ट इफेक्ट, स्ट्राइक थ्रू और सुपरस्क्रिप्ट। बाईसवां क्वेश्चन, किसी मॉनिटर का रिजोल्यूशन स्क्रीन पर डैश के द्वारा निर्धारित किया जाता है जिसे मैट्रिक्स के रूप में व्यक्त किया जाता है। तो पिक्सल की चौड़ाई भी नहीं होगी, आकार भी नहीं होगी, रंग की गहराई भी नहीं। यहाँ पे पिक्सल की जो संख्या यानी नंबर ऑफ पिक्सल्स जो है इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, और नंबर ऑफ पिक्सल के आधार पर ही मॉनिटर का रिजोल्यूशन निर्धारित किया जाता है। उसके बाद ट्वेंटी नाइन यहाँ पे देखिए कि एक एसी जनरेटर में यदि आर्मेचर का सतह चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत हो तो आपका चुंबकीय प्रवाह अधिकतम होगा, जबकि ईएमएफ जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जो है वो आपका शून्य रहेगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे।
थर्टी फाइव यहाँ पे निम्न में से कौन सा जिंक की कमी के, के परिणाम है, यानी जिंक की कमी से हमें क्या क्या दिक्कत हो सकती है, वृद्धि में कमी हो सकती है और तंत्रिका संबंधी रोग हो सकते हैं, प्रतिरोधक तंत्र का काम न करना और संक्रमण होना। तो उपयुक्त सभी, ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट फोर्टी वन यहाँ पे देखिए विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है, तो यहाँ पे जो है विटामिन डी की कमी से रिकेटस रोग होता है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। और रिकेटस क्या है, ये छोटे बच्चों में रहेगा जिसमें क्या है हड्डियों में डिफ्लेक् डिफ्लेक्शन आ जाती है, यानी हड्डियों में जो है थोड़ा बहुत डिफेक्ट आ जाता है, तो वो आपका क्या रहता है रिकेटस रोग। तो ये छोटे एज में जो रहता है उसको रिकेटस बोला जाता है, लेकिन ओवर एज होने के बाद जो है अगर हड्डियों के मुड़ना ये सब हो जाए तो उसको ओस्टियोमलेशिया जो है वो बोला जाता है। Vitamin D option B right answer है। विटामिन डी किससे मिलता है, सूर्य के प्रकाश से मिलता है। हालांकि सूर्य के प्रकाश से मिलता नहीं है, हमारी बॉडी में इंटरनली होता है, और ये क्या है जब सूर्य का प्रकाश हमारी बॉडी पे पड़ता है तो उससे क्या है ये बॉडी में एक्टिवेट हो जाता है। तो आपका ऑप्शन बी यहाँ से राइट आंसर है। स्कर्वी जो है, स्कर्वी किससे होता है, तो ये आपका विटामिन सी की कमी से होता है। और विटामिन सी का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें कि विटामिन सी जो है किसमें नहीं पाया जाता, तो दूध में जो है आपका विटामिन सी नहीं पाया जाता। सिक्सटी टू क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है जी, निम्न में से कौन सा विटामिन सामान्य दृष्टि और त्वचा के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण एंजाइम का भाग जो ऊर्जा उपापचय के लिए आवश्यक है, ये कौन सा रहेगा, विटामिन बी टू जो रहेगा, ऑप्शन बी राइट आंसर है। विटामिन बी टू जो है जिसका नाम क्या है, राइबोफ्लेविन जो है इसका जो साइंटिफिक नेम रहेगा। विटामिन बी वन जो है उसका क्या रहेगा, जो थायमिन है वो साइंटिफिक नेम रहेगा। विटामिन बी वन का थायमिन, बी टू का राइबोफ्लेविन। और विटामिन बी और सी ऐसे विटामिन है जो वाटर सोल्यूबल है, वाटर में घुलनशील है। और इसके अलावा ए डी ई के जो है ये किसमें फैट सोल्यूबल है, फैट में घुलनशील रहेंगे। आपका ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा सिक्सटी वन का। नेक्स्ट यहाँ पे सिक्सटी थ्री जो दिया हुआ है आपके मेल फोल्डर, टास्क लिस्ट और आइटम के कैलेंडर को अलग करने का एक तरीका जिसकी अब ज़रूरत नहीं है, तो वो क्या आर्चिविंग रहेगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद यहाँ पे है मोल उन्नयन जो स्थिरांक के बी जो है इसकी इकाई क्या है, तो ये ऑप्शन बी किलो जो आपका केल्विन किलोग्राम मोल माइनस वन जो है ये आपका ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा सेवेंटी सेवन का। एट्टी वन यहाँ पे दिया कट या कॉपी कमांड से टेक्स्ट को कॉपी या कट करने के बाद टेक्स्ट को कहाँ पे रखा जाता है, तो इसको क्लिप बोर्ड में जो है वो रखा जाता है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। इसके अलावा जो कट और कॉपी कॉपी करने के लिए आपकी जो शॉर्टकट की है वो कौन सी होती है, तो कंट्रोल प्लस सी होती है। कट करने की कंट्रोल प्लस एक्स होती है और जो आपकी पेस्ट करने की कंट्रोल प्लस वी रहेगी, तो ये भी आपको याद रखनी है। सिक्स क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, सोलह तारीख का थर्ड शिफ्ट आपका टीबी हेल्थ विजिटर का एग्जाम है। फेफड़ों में दो प्रत्यावरण जो उसको क्या बोला जाता है, pleura, option A right answer रहेगा। उसके बाद आपका यहाँ पे आठवां क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल दिया हुआ है, एक क्रिकेटर बीस मीटर प्रति सेकंड की गति से गतिशील डेढ़ सौ ग्राम द्रव्यमान के एक बॉल को जीरो पॉइंट एक सेकंड में पड़ता है, तो उसके द्वारा लगाया गया बल क्या होगा, तो वहाँ पे क्या है उसके द्वारा लगाया गया फोर्स पूछा है, तो यहाँ पे हमारा क्या होगा जीरो पॉइंट एक, तो आपका जो ये मास जो दिया हुआ है यहाँ पे इसको हम क्या करेंगे किलोग्राम में कन्वर्ट करेंगे, तो जीरो पॉइंट वन फाइव आ जाएगा। उसके बाद जो यहाँ पे बीस मीटर प्रति सेकंड आपका बीस आ जाएगा और उसके बाद जो आपका यहाँ पे टाइम कितना लिया हुआ है जीरो पॉइंट वन जो है डिवाइड में टाइम आ जाएगा। तो यहाँ से जब हम इसको सोल्व करेंगे थर्टी न्यूटन ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। बारहवां क्वेश्चन जो दिया गया है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने का इलेक्ट्रॉनिक शॉर्टकट क्या है, तो हाइपर लिंक है, ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। तेरहवां क्वेश्चन देखिए, जब जटिल भोजन पदार्थ सरल अवशोषण रूपों में परिवर्तित होते हैं तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, डाइजेशन या पाचन जो है इसको बोला जाता है, ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे श्वसन जो आपकी सामान्य श्वसन प्रक्रिया के दौरान अंदर भरी गई और बाहर छोड़ी गई वायु की मात्रा के वर्णन करने के लिए किस शब्द का प्रयोग होता है, तो ये क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं, अभी दोबारा से जो है ये क्वेश्चन आया, तो इसका आपका जो पंद्रहवें का राइट ऑप्शन डी जो है वो राइट आंसर रहेगा। ज्वारीय मात्रा या टाइडल वॉल्यूम जो है वो बोला जाता है। जब हम इनहेल करते हैं एक्सहेल करते हैं, जो टोटल वायु जो है वॉल्यूम जो जितनी एयर जो है उसकी वॉल्यूम को क्या टाइडल वॉल्यूम जो है वो बोला जाता है, ऑप्शन डी राइट आंसर। उसके बाद सत्रहवां क्वेश्चन, जब एक पेज भर जाता है तो दूसरे पेज की ज़रूरत होती है, उस टाइम एक तो वर्ड एक क्या डालता है, डैश डालता है, तो उसको क्या बोला जाता है, सॉफ्ट पेज ब्रेक जो है वो बोला जाता है, ऑप्शन डी राइट आंसर है। और यहाँ पे देखिए कि इसमें होता है तो एम एस वर्ड में होता है, जहाँ पे क्या है अगर आपका सॉफ्ट पेज ब्रेक जो है यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है ये ब्रेक देता है, इसमें दूसरे पे, एक पेज भर जाता है दूसरे पेज की ज़रूरत होती है तो ऑटोमेटिक जो देता है उसको सॉफ्ट पेज ब्रेक बोलता है, और अगर हम मैनुअली जो इसमें कमांड देते हैं तो उसको हार्ड पेज ब्रेक जो है वो बोला जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, और सॉरी डी ऑप्शन जो इसका राइट आंसर रहेगा। कौन सा एक जो है जीवित टीका है, तो कौन सा है, तो वो आपका बीसीजी का टीका रहेगा, ऑप्शन बी राइट आंसर है। क्षय रोग संक्रमण के दो मुख्य स्रोत कौन से है, तो मानव और बोवाइन, जो आपके एनिमल्स जो है वो बोवाइन बोवाइन कैटेगरी में आते हैं, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। बीसीजी का टीका दिए जाने का मार्ग कौन सा है, तो ये आपके स्किन में दिया जाता है, तो यहाँ से आप देखिए जो अंतर्त्वचीय जो है इंट्राडर्मली जो है ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। और जहाँ पे स्किन की बात है वहाँ पे डर्मा वर्ड यूज होगा और स्किन की स्टडी को डर्मेटोलॉजी बोला जाता है। ट्वेंटी वन यहाँ पे डैश प्रोग्रामिंग भाषा के नियमों का उल्लंघन करता है, तो कौन करते हैं, तो वो सिंटैक्स एरर करते हैं। ऑप्शन यहाँ पे देखिए ए जो है वो राइट आंसर रहेगा, सिंटैक्स एरर। ह्यूमन हार्ट में जो है कितने कक्ष होते हैं, कितने चैम्बर होते हैं, तो चार चैम्बर होते हैं मानव हृदय में। उसके बाद थर्टी क्वेश्चन है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, यानी जो आपका माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जो है ये टीबी के जो टीबी जो है फैलाता है वो जीवाणु है, और इसकी जो खोज किसने की, तो इसकी रॉबर्ट कोच ने खोज की, ऑप्शन डी राइट आंसर है। और जो आपका यहाँ पे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है इन्होंने पेनिसिलिन की खोज की थी, तो ये भी आप याद रखें। थर्टी थ्री ल्यूकोसाइट रक्त में पाए जाते हैं, उन्हें अलग नाम क्या दिया गया, तो ये कौन सी है, श्वेत रक्त कणिकाएं डब्ल्यू बी सी आपकी रहेगी ल्यूकोसाइट। रेड ब्लड सेल इनको क्या एरिथ्रोसाइट जो है बोला जाता है, ऑप्शन ए का आपका एरिथ्रोसाइट होगा और बी का आपका ल्यूकोसाइट, तो इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। मैंने आपको बताई ये किसके ब्लड के जो है पार्ट है, और ब्लड के दो पार्ट होते हैं, कौन से, एक आपका प्लाज्मा एक ब्लड सेल, और उन्हीं ब्लड सेल में आपकी डब्ल्यू बी सी आती है, और डब्ल्यू बी सी आपके किसके लिए उत्तरदायी है, यानी डब्ल्यू बी सी का काम क्या होता है, तो हमारी बॉडी में आपकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो इंक्रीज करना, तो आपका ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा।
उसके बाद 35 में यहाँ पे 2019 के अनुसार विश्व में क्षय रोग का सर्वाधिक बोझ किस देश पे है, तो भारत पे, ऑप्शन बी राइट आंसर। उसके बाद यहाँ पे 56 अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2021 की थीम क्या है, तो ये ऑप्शन बी यहाँ पे कल्याण के लिए योग जो है ये राइट आंसर रहेगा। और इसके ऊपर जो आपके फर्स्ट ऑप्शन है ये 2020 की थीम थी, घर पर योग परिवार के साथ योग, तो आपको दोनों ध्यान रखना, नेक्स्ट एग्जाम में 2020 की भी पूछी जा सकती है। और यहाँ पर देखिए यहाँ पे दिया गया है जब कोष्ठकीय वायु फेफड़ों से बाहर निकलती है, यानी इसने पूछा जब हवा जो है लंग्स से बाहर निकलती है तो उस प्रोसेस को क्या बोला जाता है, तो उसको एक्सपायरेशन बोला जाता है, सांस छोड़ना। ऑप्शन से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, लेकिन इंग्लिश भी आपको ध्यान रखनी है, यहाँ पे एक्सपायरेशन भी दिया हो सकता है, तो आपका ऑप्शन बी एक्सपायरेशन हमारी जो है सांस को छोड़ना और इंस्पायरेशन जो है अंदर लेना सांस को, तो ये दो प्रोसेस होते हैं आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम के, यानी रेस्पिरेशन के। उसके बाद 66 यहाँ पे दिया हुआ है, इनमें से कौन सा हमारे भोजन का मुख्य घटक है, तो कौन है, कार्बोहाइड्रेट जो है, ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। जो 67 यहाँ पे दिया हुआ है, इनमें से सरल संयोजी उत्तक प्रकृति में द्रव्य होता है, यानी इसने क्या पूछा है, लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू, यानी जो आपका तरल संयोजी उत्तक जो है वो कौन सा है, तो जैसे कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं हमारा ब्लड रहेगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए 72 VGA जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है, वीडियोग्राफिक एरे होती है, और इसका मानक क्या है, तो ये कि इसका स्टैंडर्ड क्या है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे 640 गुणा चार सौ अस्सी पिक्सल जो है ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए 77 किस यंत्र का प्रयोग करते हुए श्वसन गतियों के दौरान वायु की मात्रा का अनुमान लगाया जाता है, तो वो कौन सी है, स्पायरोमीटर है। तो आपको ध्यान रखना है स्पायरोमीटर, थर्मोमीटर आपको पता है टेम्परेचर मेजर करने के लिए, ऑक्सीमीटर क्या है, ऑक्सीजन का लेवल चेक करने के लिए यूज होता है, स्फिग्मोमैनोमीटर ब्लड प्रेशर मेजर करने के लिए यूज होता है, और आपकी हार्ट बीट जो है उसको करने के लिए स्टेथोस्कोप यूज होता है। नेक्स्ट वायुजनित रोग कौन सा है, तो आपका सामान्य बुखार जुकाम रहेगा, यानी कॉमन कोल्ड जो है वो आपका ऑप्शन 78 का राइट आंसर रहेगा। यहाँ पे देखिए जो आपका 16 का सेकंड शिफ्ट का पेपर है, यदि if a relaxed eye has more refractive power than emmetropic eye is known as, तो इसको क्या बोला जाता है, मायोपिया बोला जाता है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। कॉर्निया और शुक्ला यानी कॉर्निया और स्किलर का जो आपका जंक्शन जो है जहाँ पे ये मिलते हैं उसको क्या बोला जाता है, उसको लिम्बस बोला जाता है, ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। सिक्स्थ क्वेश्चन यहाँ पे वायरलेस नेटवर्किंग में मानक है, तो मानक क्या रहेगा, तो आपका ऑप्शन डी यहाँ पे 802.11 जो है इसका राइट आंसर है। और ये जितने भी आंसर बता रहा हूँ ये सारे HSSC के द्वारा दिए गए हैं और सभी पेपर जो है आपके सामने है, इनकी पीडीएफ अवेलेबल है टेलीग्राम चैनल पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर ज्वाइन कर सकते हैं या Ours Education के नाम से सर्च कर सकते हैं। इसके साथ ही जो अभी बचे हुए आपके एग्जाम है उनके एनालिसिस सबसे पहले आपको Ours Education पर मिलेंगे, जैसे कि हम पहले भी कर चुके हैं। तो जो बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। नेक्स्ट देखिए डैश आंख का पारभासी श्वेत और पारदर्शी नेत्र श्लेष्मा द्वारा आवृत होता है, तो ये आपका क्या रहेगा, स्क्लेरा रहेगा, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है सोलहवें क्वेश्चन का।
अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखिए, प्यूपिल का सामान्य आकार क्या है? तो प्यूपिल का सामान्य आकार कितना है? दो से चार एम एम जो है ऑप्शन ए राइट आंसर है। थर्टी थ्री यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, डैश किसी एक वस्तु, एक व्यक्ति या वस्तु से संबंधित सभी डेटा का भी वर्णन करता है, तो वो क्या रहेगा? वो आपका रिकॉर्ड रहेगा, ऑप्शन ए राइट आंसर है। और आज शाम तक जो है आपको मैथ और रीजनिंग की भी एक स्पेशल क्लास मिलेगी, जिसमें आपके जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं मैथ और रीजनिंग के, उनके हम अच्छे से और ईजी से सोल्यूशन जो निकाल सकते हैं और किस वे से हम क्वेश्चन को करना है वो सारे हम उसमें डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट देखिए, डैश डेटा की सबसे छोटी संभव इकाई है, उसे कंप्यूटर पहचान या उपयोग करता है, तो वो कौन सी रहेगी? तो बिट रहेगी, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है। थर्टी एट क्वेश्चन, डैश को प्रकाश की दिशा में परिवर्तन के रूप में परिभाषित किया जाता है जब एक पारदर्शी माध्यम से भिन्न दृश्यता घनत्व वाले दूसरे माध्यम में प्रवेश करते हैं, यानी आपका एक मीडियम से दूसरे मीडियम में प्रवेश करते हैं उसको रिफ्रैक्शन या अपवर्तन बोलते हैं। अगर वहाँ से वापस रिफ्लेक्ट हो जाए तो उसको रिफ्लेक्शन बोलते हैं। उसके बाद अड़तीस देखिए, डैश को एक अपवर्तन माध्यम के भाग के रूप में परिभाषित किया जाता है। अपवर्तन अभी हमने डिस्कस किया, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रांसफर हो जाना, जिसकी सीमाएं जो है जो दो समतल पृष्ठों द्वारा बनाई गई है जो एक निश्चित कोण पर झुके होते हैं, तो निश्चित कोण पर ऐसे झुके होते हैं वो आपका क्या रहेगा? प्रिज्म रहेगा, ऑप्शन बी राइट आंसर है। उसके बाद देखिए आपका फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लास्ट शिफ्ट आ चुकी है कि कुछ मेल सर्वर डैश का प्रयोग करते हैं और पीओपी सर्वर कहलाते हैं। पीओपी यानी post office protocol, option A जो है इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद यहाँ पे जो छठा क्वेश्चन दिया हुआ है कि घोल के डैश द्वारा संकेत रंग को नियंत्रित नियंत्रित किया जाता है, तो किसके द्वारा? पीएच स्केल के द्वारा। और पीएच स्केल की खोज किसने की? सोरेनसन ने की थी। और इसी पीएच स्केल के द्वारा हम क्या करते हैं? एसिड और बेस जो है उसको मेजर करते हैं। और आपको ध्यान रखना है इस नाम से अनिला से आप याद रख सकते हैं, अमल जो है वो क्या करता है? नीले को लाल में कन्वर्ट करता है, और जो आपका क्षार जो है वो क्या करता है? क्षार यानी बेस लाल को नीले में कन्वर्ट करता है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखिए सेवन्थ क्वेश्चन, चुंबकीय डिस्क की सतह पर डैश तब होता है जब किसी फाइल को डिस्क सतह पर गैर सन्निहित क्षेत्र में रखा जाता है, तो ये फर्मेंटेशन जो है ऑप्शन सी राइट आंसर है। अठारहवां क्वेश्चन, भोजन के फास्फोरस का लगभग साठ से सत्तर परसेंट किस में अवशोषित की होता है, तो ये जेजुनम में होता है, option B right answer. Twenty eight question है, जब एक इलेक्ट्रॉन टंगस्टन परमाणु के केंद्र से टकराता है और समस्त इसकी कौन सी ऊर्जा जो है एक उच्च ऊर्जावान एक्स किरण फोटोन में परिवर्तित होती है, तो वो कौन सा? ऑप्शन बी गतिज जो है राइट आंसर रहेगा, यानी काइनेटिक एनर्जी। नेक्स्ट यहाँ पे है कि डैश जाना माना प्राकृतिक मलेरिया रोधी है, तो मलेरिया के उपचार के लिए किसका यूज होता है? क्विनोन को यूज यूज होता है, ऑप्शन सी राइट आंसर है थर्टी थ्री का। और क्विनोन जो है कहाँ से प्राप्त होती है? तो ये सिनकोना की छाल से प्राप्त होती है। दांत गिरने की अवधि कौन सी होती है? छः माह से छः वर्ष। उसके बाद थर्टी नाइन, विभिन्न परिचालनों का निष्पादन करने के लिए कंप्यूटर को दिए गए निर्देशों को समुच्चय को क्या बोला जाता है? तो इसको computer program, option B right answer रहेगा।
शरीर के कैल्शियम का कम से कम कितना प्रतिशत दांत और कंकाल में पाया जाता है? तो आपके जो हड्डियां और आपके जो दांत है वो सारे लगभग जो है किससे, कैल्शियम से बने होते हैं। तो यहाँ पे 99% ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा। कंप्यूटर में कंप्यूटर का मतलब क्या होता है? तो कंप्यूटर का मतलब होता है कैलकुलेट करना, गणना करना, ऑप्शन डी राइट आंसर है। उसके बाद 54 किसी टेबल में प्राइमरी की फील्ड और दूसरे संबंधित फील्ड के बीच के संबंध बनता है उसे क्या बोलते हैं? तो उसे फॉरेन की बोलते हैं, ऑप्शन बी राइट आंसर है। तो अभी तक यहाँ पे जो है हम कंप्यूटर और साइंस जो है उनके मिक्स क्वेश्चन कर रहे हैं। और क्लास अगर आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और नेक्स्ट जो भी एग्जाम होंगे आपको सबसे पहले सॉल्यूशन Ours Education पे मिलेंगे और उसके बाद जो है पीडीएफ भी आपको सबसे पहले मिलेगी Ours Education, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। भोजन से प्राप्त किए जाने वाले पोषक निम्न में से कौन से है? तो जल है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स है, वसा, लवण, विटामिन है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। प्रोग्रामों का समुच्चय जो हार्डवेयर की क्षमता का प्रयोग करता है उसे बढ़ाता है, यानी कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम जो है वो किसको बोला जाता है? सॉफ्टवेयर को, ऑप्शन सी राइट आंसर है। रक्त में कैल्शियम का अधिक स्तर हो जाना तो ये क्या कहलाता है? तो हाइपर कैल्शियमिया जो है ये राइट आंसर रहेगा, option number A. Micro computer को सामान्यतः क्या बोला जाता है? तो इनको निजी कंप्यूटर बोला जाता है, ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर रहेगा, पर्सनल कंप्यूटर, निजी कंप्यूटर। 81 यहाँ पे प्राथमिक मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी जो है किसको बोला जाता है? तो इंटरनल मेमोरी जो होता है उसको प्राइमरी मेमोरी बोला जाता है। और 82 यहाँ पे कि डैश सबसे बड़े और सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर बने होते हैं तो वो कौन? सुपर कंप्यूटर होते हैं, ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। और यहाँ पे जो है आपके सारे के सारे साइंस और कंप्यूटर के क्वेश्चन यहाँ पे ख़त्म होते हैं। क्लास आपको कैसी लगी, इसको अगर अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर करें। और इसके अलावा जो है मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन बचते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। आज शाम तक आपको मैथ और रीजनिंग का कंप्यूट कंप्लीट सॉल्यूशन जो है वो मिल जाएगा Ours Education पे। और इसके अलावा अगर कोई डाउट हो आप कमेंट कर सकते हैं और किसी तरह की किसी भी सब्जेक्ट से जुड़ी हुई कोई क्वेरी है तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।